हेलो my dear students, मैं प्रवीण कुमार आपके साथ फिर से आ गया हूं भैया। और आज जो अपन बात करेंगे ना वो बहुत गजब की बात है, मतलब आपकी जिंदगी की बात है, आपके करियर की बात है, आपके सपनों की बात है। तो भाई ऐसी बात है क्या? अब एक दिन क्या हो रहा था भाई, मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूं मेरे फेवरेट स्टूडेंट की। मेरा फेवरेट स्टूडेंट है टिंकू। कौन? टिंकू। अब टिंकू से मैंने पूछा कि बेटा बड़े होकर क्या बनोगे, तो टिंकू क्या बोलता है? बोलो भैया टिंकू क्या बनोगे बड़े होकर?
सर मैं तो इंजीनियर बनूंगा।
ओह, इंजीनियर बनेगा। अरे हमारा टिंकू इंजीनियर बनेगा। आप में से कितने लोग इंजीनियर बनना चाहते हैं? मतलब टिंकू के कितने दोस्त हैं जो इंजीनियर बनना चाहते हैं? मैंने अब टिंकू से फिर से बात कर लेता हूं मैं। तो भाई टिंकू बताओ कौन से कॉलेज में जाना चाहोगे इंजीनियरिंग करने?
मैं मैं IIT के कॉलेज में जाऊंगा।
IIT? तो ये लोग क्या कहां जाएंगे?
ये सभी IIT जाएंगे।
ये भी IIT में जाएंगे? अरे नहीं नहीं नहीं, सभी IIT में? अरे नहीं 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 नहीं, चलो जाएंगे तो ले चलते इनको IIT में। तो आज मैं आपको टिंकू के साथ IIT में घुमाता हूं कि iit kya hai. तो भैया आप सब लोगों के फरमाइश पे एक दमादम हम लेकर आए हैं IITs। तो भैया top IITs जो है, जो आप में से सबका सपना है, जहां सब लोग जाना चाहते हैं। कौन नहीं बनना चाहता आईआईटीएन? सब बनना चाहते हैं। तो आप बनना क्यों चाहते हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो भाई ये जो IIT का ड्रीम है ये तो आप सबका है, बिल्कुल है। अब ऐसी कौन कौन सी IITs हैं हम आज बात करेंगे। टोटल नंबर ऑफ IITs जो इंडिया में है वो है 23, लेकिन उनमें से कुछ अच्छी IIT जो है, जो बहुत फेमस IITs हैं, उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले नाम आता है iit bombay का। टिंकू यहां जाओगे क्या? अभी टिंकू है ना देख रहा है सिर्फ, बोलेगा नहीं, वो देख रहा है कि दिखाओ सर कौन कौन सी IIT है। तो भैया iit bombay, और इनके कैंपस जो होते हैं ना बहुत गजब के होते हैं, मतलब मजेदार। मैं तो फील कर चुका हूं और आपको भी करवाना है। iit bombay का कैंपस एरिया है भैया 550 एकड़, छोटे मोटे गांव आ जाए इसमें, इतना बड़ा कैंपस है, सारी फैसिलिटीज है। और क्या क्या फैसिलिटीज है वो तो बात करेंगे ही सही। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, पोवाई लेक के पास में है, मतलब झील वाली फीलिंग आएगी बढ़िया। जैसे तो बॉम्बे चले गए और झील के किनारे बैठे हो और मजे आ रहे हैं, ये वाली फीलिंग आएगी इसके कैंपस में। अब हम बात करते हैं दिल्ली की। IIT दिल्ली भैया फेमस इंस्टीट्यूट है IIT दिल्ली, सब जानना चाहते हैं। इसका कैंपस एरिया 320 एकड़, और ये दिल्ली जो कि हमारी कैपिटल है उसके अंदर बना हुआ है भैया।
दूसरा आप देखो iit मद्रास, मतलब साउथ में, वैसे तो iit मद्रास पूरे इंडिया में क्या वर्ल्ड में भी फेमस है, लेकिन साउथ में तो टॉप पे है भैया। और इसका कैंपस एरिया 617 एकड़। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये पहले जो था ना एक ग्वेंडी नेशनल पार्क है, ग्वेंडी नेशनल पार्क का पार्ट था, उसके बीच में कैंपस बना है। अब आप बताओ कि नेशनल पार्क के बीच में अगर कैंपस बना है तो कितना ग्रीन होएगा, मतलब मजा आ जाएगा, ऐसा कैंपस होएगा, ठीक है। दूसरा iit कानपुर, भैया कानपुर यूपी जो है हमारे इंडिया का सबसे पॉपुलेशन डेंसिटी वाला क्या है, स्टेट है, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है भाई। एक पाकिस्तान पूरा किसमें आ जाता है, यूपी में आ जाता है। तो उस पॉपुलेशन के बीच में बेस्ट इंस्टीट्यूट है हमारा iit कानपुर, जिसका एरिया भी देखो आप 1055 एकड़। मतलब आप अगर एक गेट से एंट्री करोगे और दूसरे गेट पर एग्जिट करोगे ना तो आप चल चल के थक जाओगे, लेकिन कैंपस खत्म नहीं होने वाला। बहुत बड़े बड़े कैंपस है भैया, कानपुर जैसी सिटी में है। उसके बाद iit रुड़की, ये तो अंग्रेजों के जमाने का कॉलेज है जो iit रुड़की है। इसका कैंपस एरिया मेन कैंपस का 358 है, इसके और भी कैंपस है। 25 एकड़ का कैंपस सहारनपुर में है जिसमें भी कई कोर्सेज होते हैं। और अभी अभी नया कैंपस बना है 10 एकड़ का, किसमें, ग्रेटर नोएडा में, जो कि फेमस बिल्डिंग के अंदर, फेमस एरिया के अंदर, नॉलेज पार्क 2 भाई ग्रेटर नोएडा का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जहां पर iit रुड़की ने कैंपस बनाया अभी। और मेन कैंपस तो है ही सही रुड़की के अंदर। और रुड़की आप जानते हो भैया कि इसमें उत्तराखंड में, उत्तराखंड के भैया मजे ही कुछ और है, उत्तराखंड का सीन ही कुछ और होता है, बर्फीली जगह, बिल्कुल ठंडा, बहुत मस्त वाला सीन, गंगा किनारे। अब अपन बात करते हैं गुवाहाटी की। iit गुवाहाटी का कैंपस है 700 एकड़ का, और ये किसके किनारे, ब्रह्मपुत्रा रिवर, चाइना से आ रही है ना ब्रह्मपुत्रा, तो ब्रह्मपुत्रा रिवर के किनारे है भैया ये। बहुत अच्छा कैंपस है, मतलब मजेदार है, आसाम में है ये। और iit बीएचयू, भाई बीएचयू का नाम तो आपने सुना ही होगा, ये सबसे पुरानी यूनिवर्सिटीज में से आता है, जिसका नाम है बीएचयू, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी नाम था, इसके अंदर iit है। और इसका कैंपस तो देखो यार, 4000 एकड़, 4000 एकड़ किसको बोलते हैं भैया, बहुत बड़ा है, ऐसे बहुत सारी सिटी आ जाए इसके अंदर, छोटी मोटी तो। और लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी है एशिया में, देख लो एशिया के अंदर लार्जेस्ट यूनिवर्सिटी है। तो क्या आप ऐसे कैंपस में, क्या आप ऐसे iit ऐसे कॉलेज में नहीं जाना चाहोगे? भैया टिंकू तो जा रहा है, लेकिन आप भी जा रहे हो उसके साथ। मैंने तो डिसाइड कर लिया कि टिंकू के साथ इनको भी भेजना है, जितने लोग हमारे साथ हैं अभी। और खड़गपुर 2100 एकड़, मतलब इसके एक छोर से दूसरे छोर जाने में शाम हो जाती है, इतना बड़ा कैंपस है और इतनी सारी चीजें हैं कि मतलब मजा आ जाएगा। वेस्ट बंगाल के अंदर हैदराबाद, ये नई iit है भाई, हैदराबाद नई iit है, लेकिन इतनी ग्रोइंग है, बहुत फास्टली ग्रोइंग है। इसका प्लेसमेंट, इसकी चीजें बहुत शानदार है। और नया कैंपस बना है ना जो तो देखने लायक है भाई, विदेशी लोग आए इसको डिजाइन करने, फॉरेनर्स। और ये कहां पर है, तेलंगाना में है।
तो इतने सारे कैंपस मैंने बता दिए, इनके अलावा भी कई सारे iit है इंडिया में, 23 iit है टोटल। तो इनमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने बता दिए, बाकी सब भी बहुत अच्छे हैं। ऐसा नहीं है कि बाकी जो मैंने नहीं बताए वो अच्छे नहीं है, बहुत अच्छे हैं। और नए कैंपस तो इतने अच्छे हैं कि पूछो मत। अब अपन बात करते हैं कि ये iit के अंदर जो टिंकू बोल रहा था कि मेरे को iit करनी है और आपको भी जच गया कि मेरे को भी iit करनी है, तो भैया iit आप जाना चाहते हो तो ऐसा iit में है क्या? मैंने बोला क्या है, अभी बताते हैं भाई। जो है iit में वो तो है, और जो है गजब का है वो अभी अपन बात करते हैं। तो ये टिंकू की बहन है, टिंकू नहीं है, टिंकू अभी चला गया, टिंकू की बहन आ गई। टिंकू की बहन बताएगी आपको कि क्या है iit. तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है स्ट्रॉन्ग एकेडमिक्स। iit जितना स्ट्रॉन्ग एकेडमिक्स आपको कोई नहीं दे सकता भाई, इतना तगड़ा। इंजीनियरिंग आप कहीं से भी कर सकते हो, लेकिन iit जाने का सपना लोगों का क्यों होता है? क्योंकि वहां का एकेडमिक्स बहुत स्ट्रांग होता है। तो इस स्ट्रॉन्ग एकेडमिक्स में क्या-क्या चीजें इंक्लूडेड है भाई? यहां पर जो फैकल्टी है, फैकल्टी सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है आपके गुरुजी पे। जैसे हमारे गुरुजी है सारांश sir, N K sir, Prateek sir, वैसे ही आपके जो गुरुजी बनेंगे ना, वो गुरुजी भैया इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड होंगे। अगर आप iit में जाओगे तो विदेशों से, कई दूर दूर से, विदेशों से बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करके वो लोग आए होते हैं। बहुत सारे इंटरनेशनल प्रोजेक्ट उनके अंदर चल रहे होते हैं। कोई साइंटिस्ट है तो कोई क्या है, कोई टेक्नीशियन है, बहुत बड़ी बड़ी, यूं मान लो कि बहुत तगड़ी हस्तियां होती हैं जो वहां पर फैकल्टी होती है। कई सारे लोग DRDO, defence research and development organisation, इसके साथ प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं। सीएसआईआर, इनके नाम आपने पहले सुने भी नहीं होंगे, जो आज सुन लो। आप iit में चले जाओगे ना तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेगी। Council of scientific and industrial research गजब का है भैया। इसरो, इसरो को तो सब जानते हैं, मंगलयान, इसरो के साथ प्रोजेक्ट चलते हैं आईआईटीज में। उसके साथ BARC, Bhabha atomic and research centre, मतलब ऐसे ये तो इंडिया के हैं, इसके साथ इंटरनेशनली भी बहुत सारी चीजें, यानी कि जो सिस्टम होता है iit का वो इंटरनेशनली वेल रिकॉग्नाइज्ड होता है। अब हम बात करते हैं यहां के लेक्चर हॉल्स की। भाई एकेडमिक्स में पहले पढ़ेंगे तो सही, टिंकू भैया जब तुम जाओगे तो पढ़ाई भी तो करोगे, तो पढ़ाई कैसी है भाई? यहां पर फुल्ली इक्विप्ड, मतलब जो मॉडर्न फैसिलिटीज, यानी दुनिया में जो सबसे मॉडर्न सिस्टम चल रहा होगा ना एजुकेशन का, वो सब आपको iit में मिल जाएगा। आपको लेक्चर हॉल में बोर्ड मिलेंगे, आपको प्रोजेक्टर मिलेंगे, आपको एलसीडीज मिलेंगे, आपको फुल एयर कंडीशनर्ड रूम मिलेंगे, बहुत अच्छे अच्छे। आप देख रहे होंगे यहां पर, देखो ये श्रीमान यहां पर देखो, ये हमारे फैकल्टी iit के जो पढ़ा रहे हैं, ये लेक्चर हॉल से, ये आप इतनी फैसिलिटीज आपको मिलेंगी ना, मतलब गजब का लेक्चर हॉल सिस्टम होता है वहां पर। मैं तो खुद एक्सपीरियंस कर चुका हूं, तो मेरा एक्सपीरियंस आपको काम आएगा। और कब आएगा? जब आप iit में जाओगे तो आपको लगेगा कि सर ने बोला था भाई, गजब की बात आ गई यहां तो। ठीक है, अब आप देखोगे यहां पर सेमिनार हॉल्स होते हैं, जहां पर मीटिंग्स होती है, स्टूडेंट्स की मीटिंग्स होती है, फैकल्टीज की मीटिंग होती है, सेमिनार हॉल होते हैं, ऑडिटोरियम होता है, बहुत सारी सिस्टम होता है भैया।
मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर तो इतना गजब का होता है कि आपने कहीं देखा ही नहीं होगा। और ऐसी लाइफ आप अपने इस पे नहीं जी सकते जैसी लाइफ आप iit में जी सकते हो। उसके बाद आप देखोगे कि लैब्स होती हैं 24/7, आप 24 घंटे कभी भी जाओ लैब ओपन रहेगी। जैसे आपने देखा ना हमारा स्कूल 7 बजे बंद हो जाता है, स्कूल 5 बजे बंद हो जाता है। ये स्कूल नहीं है भैया, ये iit है। और iit की खासियत ये है कि 24 घंटे आपको किसी भी टाइम जाना पड़े, आपकी लैब्स 24/7 ओपन रहती है। उसके बाद आप बात करोगे लाइब्रेरी की, तो लाइब्रेरी का, अब लाइब्रेरी पे एक बात आ गई, आप हमारे चैनल पे ही प्रतीक सर ने एक वीडियो डाल रखा है लाइब्रेरी का टूर iit bombay का। भाई iit bombay का जो लाइब्रेरी का टूर कराया उन्होंने, 5 लाख से ज्यादा बुक्स है उसके अंदर, तो वो टूर आप जरूर देखना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आपको और अच्छी फीलिंग आ जाएगी। यानी कि यहाँ पर जो iit जो दी है सब iit में मिलेगा आपको। iit जो होती है यहाँ पर बहुत वर्ल्ड क्लास लाइब्रेरीज होती है, फुल्ली एयर कंडीशनर होता है, बिल्कुल शांत माहौल होता है। देखो आप यहाँ पर सोफे लगे, बिल्कुल आराम से बैठ के पढ़ो, मजा आएगा। बुक्स पढ़नी है बुक्स पढ़ो, अपने लैपटॉप से पढ़ना है लैपटॉप से पढ़ो, ऐसी iit के अंदर होती है। देखो बहुत अच्छा पूरा बुक्स, सब टाइप की बुक्स आपको मिल जाएंगे, आपको कहीं बाहर से बुक्स खरीदने की जरूरत भी नहीं पड़ती, इतना तगड़ा सिस्टम है भैया। दूसरी चीज आप देखो कंप्यूटर सेंटर, भाई इतने मतलब वेल इक्विप्ड और इतने एडवांस कंप्यूटर सेंटर होते हैं, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चल रही होती है ना। जैसे अपन बोलते हैं कि मेरे को लैपटॉप खरीदना है, तो टिंकू बोलेगा कि लैपटॉप खरीदना है तो भैया क्या करें हम, अरे यार टिंकू ऐसे बात मत करो यार, क्या करें हम, बताओ कैसा खरीदें। तो फिर वो टिंकू बोलेगा कि सर लैपटॉप आपको खरीदना है ना, तो आप लेटेस्ट पे जाओ भैया, नई रैम नया सब कुछ, मतलब एडवांस जो टेक्नोलॉजी उस पर जाओ। तो यहां पर जो सिस्टम होते हैं वो सारे एडवांस होते हैं और इतने होते हैं कि आप जाओ मस्त रहो, वहां पर पढ़ो लिखो सब कुछ। कंप्यूटर सेंटर है भैया, किसी भी टाइप की कंप्यूटेशन करनी है तो यहां पर आ जाओ आप। उसके बाद आपको throughout the campus connectivity मिलती है। आप अगर कैंपस में घूम रहे हो, भाई कैंपस में तो सब होता है, गार्डन भी होता है, सब कुछ होता है। आप कैंपस में कहीं भी घूम रहे हो ना, गार्डन में भी आपको वाईफाई मिलेगा फुल टू इंटरनेट, और इतनी स्पीड के साथ, मतलब इंटरनेट मिलेगा आपको पूरे कैंपस में। हॉस्टल में तो मिलेगा ही, कैंपस में तो मिलेगा ही, लेक्चर हॉल में मिलेगा, सेमिनार हॉल में मिलेगा, साथ के साथ आप गार्डन में भी बैठे हो ना iit के, वहां पर भी आपको इंटरनेट मिलेगा, और हाई स्पीड इंटरनेट, जीबी में स्पीड आती है भैया। तो ये है हमारा सिस्टम वहां का। अब बात आती है हॉस्टल लाइफ की। एकेडमिक्स के बाद बच्चा यही सोचता है, जैसे आप सोच रहे होंगे, जैसे मेरा टिंकू सोच रहा है कि सर वहां की हॉस्टल लाइफ कैसी है। एकेडमिक्स तो बता दिया आपने, अब हॉस्टल लाइफ का भी बता दो। मैंने कहा भैया गजब, एक नंबर, अति एक नंबर। अब बात करते कैसी हॉस्टल लाइफ है। भाई हॉस्टल होते हैं फुल्ली लग्जूरियस, भाई बहुत अच्छा हॉस्टल होता है, आपको एक बेड मिलता है, टेबल मिलती है, चेयर मिलती है, इंटरनेट कनेक्टिविटी मिलती है, आपको फुल टू फैन मिलेगा, बहुत अच्छा। और इवन मैं iit bombay में गया था, वहां पर मैंने देखा रिमोट। भाई जब पहली बार जाते हैं तो अपने को क्या पता क्या सिस्टम है, अभी आपको तो मैं बता रहा हूं, मेरे को तो किसी ने नहीं बताया। वहां पर मेरे को रिमोट मिला, मैंने सोचा यार इस कमरे में रिमोट का क्या सीन है भाई, ऐसी तो नहीं दिख रहा है। अब रिमोट का क्या, टीवी भी नहीं दिख रही है, तो रिमोट का क्या सीन है। मैंने रिमोट का बटन दबाया और पंखा चला। मैं कहा यार ऐसा तो मेरे घर में भी नहीं है, ऐसे पंखे तो जो रिमोट से चलते हो, स्पीड कंट्रोल होती हो, मतलब आराम से बैठे बैठे उसकी स्पीड कम करते रहो। भाई ऐसा सिस्टम होता है iit के हॉस्टल्स का। तो बहुत तगड़े हॉस्टल्स होते हैं, बहुत अच्छे। मैस होता है, मैस भी बहुत क्वालिटी वाला होता है, खाना बहुत क्वालिटी, मतलब आप ऐसा खाना मतलब ऐसे जनरली तो नहीं खाते होंगे, और कुछ लोग खाते होंगे तो खाते होंगे, लेकिन मेरे को बहुत लगा भाई, बहुत अच्छा लगा iit के मैस का खाना। तो मैस को खाना होता है बहुत सही। उसके बाद आपका जो रूम है, रूम देख लो भैया, ऐसे रूम होते हैं। आपने देखा रूम, ये स्टडी टेबल है, ये आपकी खिड़की है, यहां पर आपका बेड लगा है और ये आपने पर्दा लगा रखा है। तो ऐसा सिस्टम होता है रूम का, और बहुत अच्छा। जैसे कभी किस, किसी टाइम पर क्या होता है, कुछ स्टूडेंट्स को साथ में भी रखा जाता है, तो जैसे दो लोगों को एक रूम में रखा, वो भी बहुत अच्छा है। और उसमें सेपरेट पोर्शन एक आदमी को दे देते हैं, सेपरेट टेबल, सेपरेट कुर्सी, सेपरेट सारा कुछ सिस्टम, मजा आ जाता है। मतलब जो वहां की लाइफ है, हॉस्टल लाइफ, वो तो गजब की है। उसके बाद हम बात करें तो यहां पर इंडोर गेम्स की फैसिलिटी है। इंडोर गेम्स मतलब आप हॉस्टल के अंदर ही, आपको देखो ये हॉस्टल है, हॉस्टल के अंदर में यहां पर बैडमिंटन कोर्ट बना रखा है। अब आप यहां पर जब चाहो, जब मर्जी आपका है, आप अपने दोस्त को लिया चलो बैडमिंटन खेल के आते हैं। और हमने तो बहुत खेला, हम तो रात के एक एक बजे तक बैडमिंटन खेलने जाते थे। भाई फ्री हो गए, कोई काम नहीं है, दोस्त को बोला यार क्या कर रहा है, बोला मैं तो ऐसे बैठा हूं यार, आज का काम मेरा कुछ भी नहीं है। मैं कहा चलो कंटीन से चाय पीते हैं और रैकेट उठाते हैं और चलते हैं बैडमिंटन खेलने। तो ऐसा हमने बहुत खेला। इंडोर्स गेम्स में आप देख सकते हो चेस खेल रहे बच्चे, ये पता नहीं ये अजीब ही टाइप का गेम है जो मैंने तो नहीं खेला आज तक, लेकिन ऐसा होता है, ठीक है ना। और ऐसा यहां पर देखो जिम, हॉस्टल के अंदर भी जिम होती है, फुल्ली इक्विप्ड जिम। यहां पर आप देखोगे टेबल टेनिस, मतलब आपको इतनी गेम ऑप्शंस मिलेंगे हॉस्टल के अंदर जो आप बहुत अच्छे से अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हो। अकेडमिक्स के साथ सारा कुछ मिलेगा। उसके बाद हम बात करें तो कैंपस के अंदर ही, जैसे सब हॉस्टल के अंदर एक मेस तो होती है, एक नाइट कंटीन भी होती है। नाइट कंटीन मतलब वो रात के तीन चार बजे तक खुलती है। आप कभी भी जाओ, पढ़ रहे हो, आप पढ़ते पढ़ते आपको मन किया कि मैं तो कोल्ड ड्रिंक पी के आता हूं, या फिर मन किया मैं चाय पी के आता हूं, तो आप जाओ कंटीन, कुछ खा के आता हूं, तो आप कंटीन जाओ, चार बजे तक, तीन चार बजे तक आपकी कंटीन खुली रहेगी। फिर तो सोओगे कि सोओगे नहीं, ठीक है। तो ऐसा लाइफ है वहां का गजब का। वहां पर हॉस्पिटल भी होता है भाई, अंदर ही कैंपस के अंदर हॉस्पिटल होता है। आपको थोड़ी भी तकलीफ होती है तो चलो हॉस्पिटल चलो, ठीक है। और उस हॉस्पिटल के अंदर इलाज भी फ्री में होता है भैया, पैसा नहीं लगता, समझ गए। उसके बाद बैंक होता है, आपको बैंक के लिए भी कहीं जाने की जरूरत नहीं है, कैंपस में ही होएगा, हर कैंपस में होता है। कैफेटेरिया होता है, आपको बहुत सारे कैंटीन मिलेंगे, बहुत सारे जनरल स्टोर मिलेंगे। इवन हर हॉस्टल में अलग-अलग कैंटीन और अलग-अलग जनरल स्टोर भी होता है, मतलब आपको हॉस्टल के बाहर निकलने की भी जरूरत नहीं है। अगर आपको इतनी जरूरत लगती है तो कॉमन वाले भी होते हैं, शॉपिंग मॉल्स होता है कॉमन, कैफेटेरिया होता है, पोस्ट ऑफिस आपको वहीं का वहीं मिल जाता है। ऐसी बहुत सारी फैसिलिटीज है जो आपको इन कैंपस मिलती है। ये है आईआईटी भैया। मतलब अब टिंकू बोल रहा है कि सर मैंने जो सोचा था उससे भी ज्यादा निकला ये तो। भाई निकला तो निकला यार। अगर आपको मैंने बताया कि एक आईआईटी है आईआईटी बीएचयू, जिसका कैंपस है 4000 एकड़ का। अब आप बोलोगे कि सर आपने बोला कि इधर से चलोगे दूसरे कोने पर पहुंचोगे तो शाम हो जाएगी, तो सर हम इतना पैदल चलेंगे क्या वहां? मैंने कहा नहीं बच्चे, तुम आईआईटी में जा रहे हो, किसी गांव में थोड़ी जा रहे हो या किसी सड़क पे घूमने जा रहे हो, आईआईटी में जा रहे हो, तो आपको वहां पर इन कैंपस ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी मिलती है। इन कैंपस मतलब आपको कैंपस के अंदर कहीं भी जाना है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी मिलेगी। आप, आपको गेट से हॉस्टल नंबर 4 में जाना है, हॉस्टल नंबर 4 में छोड़ देंगे। आपको गेट से अलग-अलग चल रहे हैं हर रूट के लिए, आपको एकेडमिक कैंपस जाना है, एकेडमिक कैंपस छोड़ देंगे। ऐसा मिलता है वहां पर। अगर जैसे कुछ कैंपस ऐसे हैं जो सिटी के थोड़े बाहर हैं, कुछ कैंपस सिटी के बाहर हैं, तो उनके लिए अलग से सेपरेट बस होती है जो आपको सिटी में ले जाएगी, वापस लेकर भी आएगी। आप अपनी शॉपिंग करो, अपना जो भी करना है, मिलना जुलना है, घूमना फिरना है करो और वापस अपने कैंपस आ जाओ। ये सारा सिस्टम होता है भैया, इतना कुछ मिलता है क्या कहीं इतना मिलता है क्या? नहीं। और दूसरी चीजें, सबसे तगड़ा cultural fest, tech fest, sport fest. Cultural fest में जैसे आप, मैं बता दूं आपको, iit bombay का है मूड इंडिगो, आईआईटी कानपुर का है अंतरागिनी, भाई सारे फेस्टिवल फेल है इनके सामने। इन पे ना बहुत, मतलब दुनिया का, दुनिया का तो नहीं बोल सकता, लेकिन इंडिया का कोई ऐसा कलाकार नहीं है, कोई ऐसा हीरो नहीं है, कोई ऐसा सिंगर नहीं है जो iit bombay में नहीं आया हो कल्चरल फेस्ट में और अंतरागिनी के फेस्ट में नहीं आया हो। ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट है अपने आईआईटी हैं, सब में आते हैं, मतलब मजा बहुत आता है। बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, मतलब इतने फनी इवेंट्स, इतने बहुत अच्छे अच्छे इवेंट होते हैं, कल्चरल इवेंट्स होते हैं, मजा आ जाता है। देख रहे होंगे आप यहां पर मजे ले रहे हैं लोग। उसके बाद हम बात करें तो टेक्निकल फेस्ट, उसमें जो आप भाई आप जा रहे हो टेक्निकल इंस्टीट्यूट में तो थोड़ा टेक्नोलॉजी का भी काम हो जाए, तो आप टेक्निकली कितना एडवांस हो, उस पर आप क्या बनाते हो क्या नहीं करते हो, पूरे टेक्निकली फेस्ट होता है जिसके अंदर बहुत सारे कंपटीशन होते हैं। उन कंपटीशन में आपको टेक्नोलॉजी के साथ ही जीतना होता है, ठीक है। तो यानी आप टेक्निकली कितने एडवांस हो उसको भी आप टेक्निकल फेस्ट में यूज कर सकते हो भैया। और स्पोर्ट फेस्ट आपको बताया मैंने कि इंडोर भी हमारे वहां पर हॉस्टल के अंदर क्या होता है, बैडमिंटन कोर्ट होता है, बहुत से टेबल टेनिस होता है, आप कैरम खेल सकते हैं, आप फुटबॉल खेल सकते हैं, तो बहुत सारी चीजें होती हैं। तो उनके लिए स्पोर्ट फेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाता है जिसमें हर टाइप की गेम की इवेंट्स होती है, उनके प्राइज मिलते हैं, बहुत मजा आता है। मतलब यूं मान लो कि खतरनाक ही सीन है। और फाइनल जो है वो है प्लेसमेंट। क्या प्लेसमेंट? भैया iit का प्लेसमेंट अभी आप यहां पर पढ़ोगे ना, IIT Kanpur top offer of R, R मतलब rupees 1.5 crore to 3 student. IIT Kanpur में, ये न्यूज की, न्यूज़पेपर की कटिंग है। IIT कानपुर में 1.4 करोड़ का 3 स्टूडेंट को पैकेज लगा। भाई 1.4 करोड़ कितना बड़ी बात है। तो भाई प्लेसमेंट तो बहुत तगड़ा होता है। iit bombay में देखो कंपनी आ रही है दुनिया भर से, सोनी जापान से आई है और बहुत सारी ऐसी रिक्रूटर्स हैं, गूगल है, अमेज़न है, फेसबुक है, ये सारी कंपनियां आती हैं आईआईटीज में। इधर देखो आप 74 ऑफर IIT रुड़की में गूगल से। इधर देखो आप 80 ऑफर्स कहां से, highest from the Oracle, Oracle से। इसके बाद देखो highest domestic offer from the world quant, मतलब इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा बड़ा पैकेज IIT बीएचयू में लगा है। देखो आप ऐसे सब आईआईटीज का अपना अपना सिनेरियो है, बहुत अच्छे अच्छे प्लेसमेंट होते हैं और जिसके लिए ही तो आदमी जा रहा है। भाई सपना क्या होता है, iit जाऊंगा, प्लेसमेंट लूंगा, बहुत कमाऊंगा, ऐश करूंगा, मजे करूंगा और क्या, यही करोगे ना, ठीक है ना। तो भाई वहां पर लाइफ तो आपकी मजेदार होनी है, साथ में आपका एकेडमिक्स मजेदार होना है, साथ में आपका प्लेसमेंट मजेदार होना है। और यूं देख लो, ये तो मैंने अभी बताया आपको इंडोर गेम्स का, आउटडोर गेम्स के लिए भी डेडिकेटेड बैडमिंटन का कोर्ट होता है, वुडन कोर्ट, फुटबॉल का अलग कोर्ट होता है, बास्केटबॉल का अलग कोर्ट होता है, सब जो जितने भी दुनिया भर के गेम्स होते हैं, स्टेडियम होता है, स्टेडियम के अंदर आप क्रिकेट खेलो, फुटबॉल खेलो, कुछ भी खेलो, बहुत तगड़ा सिस्टम है iit का। तो अब आप में से टिंकू के साथ कितने लोग जा रहे हैं, मेरे को कमेंट में चाहिए कितने लोग जा रहे हैं। अगर आप जा रहे हो तो कमेंट करो, अभी के भी करो कि मैं जा रहा हूं सर टिंकू के साथ, ठीक है। तो सब लोगों का कमेंट मुझे चाहिए। और यहां पर जाने के लिए एक बात और बता दूं, iit में जाना तभी आपके लिए सरल है जब आपके साथ esaral है, समझ गए? यानी esaral आपको वहां तक पहुंचाएगा। तो कैसे पहुंचाएगा? अभी आप नाइन्थ में हैं, आप टेंथ में हैं, आप किसी भी क्लास में हैं, ठीक है। अगर आपको iit जाना है तो आपकी तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए। वो तैयारी कैसे करेंगे आप? esaral के साथ करेंगे। तो esaral आपको प्रोवाइड करेगा best video lectures, sheets, previous year question, सारा कुछ आपको मिलेगा। यहां पर आपको मेंटरशिप मिलेगी भैया, 3 लेयर मेंटरशिप, आपको मेंटर किया जाएगा, आपकी प्रोग्रेस को मॉनिटर किया जाएगा, आपको हर समस्या का समाधान करा जाएगा। Doubt solving, 4 layer doubt solving, जिसमें आपका डाउट कहीं बचने का ही चांस नहीं है, मतलब चार चार लेयर में आपके डाउट को सॉल्व किया जाएगा। Video solutions, faculty connect, doubt solver, dedicated app है हमारे पास डाउट सॉल्विंग का। तो बहुत कुछ आपको यहां से मिलने वाला है। अब हम बात करते हैं वीडियो लेक्चर्स की। हमने बताया था कि animated video lectures, fully visualisation आपको कराया जाएगा, यानी आप जो भी चैप्टर पढ़ रहे हो, जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो, उसका फुल्ली विजुअलाइजेशन आप देख सकते हो विद एनिमेशन। ये दे रहा है आपको esaral। तो भैया ये सब देखना है तो आप esaral के ऐप को डाउनलोड करो और एक्सप्लोर करो। और अब मैं आपको बता देता हूं कि esaral पे इंडिया के टॉप फैकल्टीज हैं, जैसे हमारे एन के सर गुरु है भैया, मैथमेटिक्स गुरु है। एन के सर जो है ये भी खुद iit कानपुर से पास आउट है और इनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है। इन्होंने एलन में हेड किया है भैया, एलन में। और आप जानते हो उसके बाद थर्टी, थर्टी प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है इनके पास, तो उस एक्सपीरियंस का आपको फायदा मिलेगा, बहुत ज्यादा मिलेगा। तो esaral तो ज्वाइन करना बनता है। और esaral कैसे ज्वाइन करोगे? अभी मेरे सामने सब्सक्राइब करोगे, बिल्कुल करो, सब्सक्राइब करो तभी तो मजा आएगा। तो अभी आपको सब्सक्राइब करना है और कुछ लोगों ने कर दिया है, जिन लोगों ने नहीं किया है मैं उनको देख रहा हूं, सब लोग करेंगे सब्सक्राइब। उसके बाद हमारे हैं सारांश सर भैया, फिजिक्स गुरु, गुरु के गुरु, ये तो मेरे भी गुरु है, मैं आपका गुरु, ये मेरे गुरु, यानी गुरु के गुरु हो गया ना, तो गुरु के गुरु, इनके पास भी बहुत तगड़ा एक्सपीरियंस है। और ये भी खुद iit bombay से सीएस डिपार्टमेंट से इन्होंने ग्रेजुएशन किया है। और देखो ऑल इंडिया रैंक 41, मतलब आपको जो टीचर पढ़ाने वाले हैं ना वो गजब के हैं esaral पे, वो खुद आईआईटीएन है, तो आपको iit में पहुंचाना इतना आसान कर देंगे कि मजा आ जाएगा, ठीक है। और ये कब होगा? जब आप esaral के साथ है, मतलब आपका iit पहुंचना तभी सरल है जब आप esaral के साथ हैं, ठीक है। और ये हमारे प्रतीक सर, प्रतीक सर भैया केमिस्ट्री में बहुत अच्छा है इनका सीन है। iit bombay से मेटलर्जी में इन्होंने क्या किया हुआ है, ग्रेजुएशन किया हुआ, मतलब iit से ही आ रहा है आपकी फैकल्टी। अब जब फैकल्टी iit के हैं तो बच्चे को iit क्यों नहीं ले जाएंगे, ले जाएंगे। और आपको iit जाना ही है, हमारे टिंकू तो तैयार है, आप लोग भी तैयार है तो कमेंट बॉक्स में डाल ही दो, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इन सब के द्वारा हमारे पास एक कोर्स है जिसका नाम है अग्नि इंटीग्रेटेड। मतलब आप क्लास 9 से, अगर आप 9th में हैं या 10th में हैं या 11th में, किसी से भी हैं, तो आप हमारा अग्नि कोर्स ज्वाइन करो। उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपका ऐप का, ऐप पे जाओ, अग्नि कोर्स को ज्वाइन करना। और अग्नि कोर्स में आपको इंटीग्रेटेड, मतलब आपको क्लास 9 से ही प्रिपरेशन करा दी जाएगी iit की, आपको इतना सरल बना देंगे iit जाने के लिए, मजा आ जाएगा। और Class 10 का हमारा डेडिकेटेड चैम्प कोर्स चल ही रहा है, ठीक है। तो अभी बहुत मजा आने वाला है। और इस कैंप कोर्स में तो आपको क्या क्या मिलेगा, overall development, personality, physical and संस्कार, बहुत कुछ, मतलब ऐसा दुनिया में तो कहीं नहीं मिल रहा, esaral ही बस आपको दे रहा है, ठीक है। तो भैया आपका iit जाना तभी सरल है जब आपके साथ esaral है। और आपको क्या करना है esaral के साथ होने के लिए, आपको नीचे दिए गए लिंक्स जो है ऐप के, उन पे जाना है, ऐप को इंस्टॉल करना है, सारे कोर्सेज को एक्सप्लोर करना है और क्या करना है, सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करना ना भूलना भैया, सब्सक्राइब तो अभी कर दो, सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल आइकन पर प्रेस कर दो ताकि आपको ऐसे वीडियोस के अपडेट मिलते रहें, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट स्ट्रेटेजी में, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you all.